हिमालाय के जंगल में ऐसे कई पेर पौधे हैं, जो अपने आप में अनोखे हैं। ऐसे पेर पौधे और कही नहीं पाये जाते। इन पर लगने वाले फल और फूल सबसे अलग होते हैं। इन पर लगने वाले फल इतने मीठे और खुश्बूदार होते हैं कि कोई भी इन्हे खाय बिना रह नहीं सकता ऐसा ही एक पेर नदी किनारे था जिस पर सारे बंदर अपने राजा के साथ रहा करते थे बंदरों के राजा का नाम महाकपी था महाकपी बहुत ही समझदार और ज्यानवान था महाकपी का आदेश था कि उस पेर पर कभी कोई फल न छोड़ा जाए जैसे ही फल पकने को होता वैसे ही वानर उसे खा लेते थे महाकपी का मानना था कि अगर कोई पका फल तूटकर नदी के रास्ते किसी मनुष्य तक पहुँचा तो ये उनके लिए बहुत हानिकारक हो सकता है सभी वानर महाकपी की इस बात से सहमत थे और उनकी आग्या का पालन करते थे लेकिन एक दिन एक पका फल नदी में जागिरा जो पतियों के बीच शुपा हुआ था वो फल नदी में बहकर एक जगव पहुँच गया जहां एक राजा अपनी राणियों के साथ घूम रहा था फल की खुश्बू इतनी अच्छी थी कि आनंदित होकर राणियों ने अपनी आँखे बंद कर ली राजा भी इस खुश्बू पर मोहित हो गया राजा ने अपने आसपास नहारा तो उसे नदी में बहता हुआ फल दिखाए दिया राजा ने उसे उठा कर अपने सिपाहियों को दिया और कहा कि कोई इसे खा कर देखे कि यह फल कैसा है एक सिपाही ने उस फल को खाया और कहा कि यह तो बहुत मीठा है इसके बाद राजा ने भी उस फल को खाया और आनंदित हो उठा उसने अपने सिपाहियों को उस पेल को खोज निकालने का आदेश दिया जहां से ये फल आया था काफी मेहनत के बाद राजा के सिपाहियों ने पेल को खोज निकाला उन्हें नदी किनारे वो सुन्दर पेड नजर आ गया उस पर बहुत सारे वानर बैठे हुए थे सिपाहियों को ये बात पसंद नहीं आये और उन्होंने वानरों को एक एक करके मारना शुरू कर दिया वानरों को घायल देखकर महाकपी ने समझदारी से काम लिया उसने एक बांस का दंडा पेड और पहारी के बीच पुल की तरह लगा दिया महाकपी ने सभी वानरों को उस पेड को छोड़कर पहारी की दूसरी तरफ जाने का आदेश दिया वानरों ने महाकपी की आग्या का पालन किया और वो सभी बांस के सहारे पहाड़ी के दूसरी ओर पहुँच गए, लेकिन इस दोरान दरे से हमें बंदरों ने महाकपी को बुरी तरह से कुचल दिया, सिपाहियों ने तुरंत राजा के पास जाकर सारी बात बताई, राजा, म वीर्टा और समझदारी हमें इतिहास के पन्नों में जगर देती है, साथ ही इस कहानी से ये भी सीख मिलती है कि हर मुश्किल घड़ी में समझदारी से काम लेना चाहिए